न्यूस तक अब नए अंदाज में इसमें आमिर खान उनके लिए साड़ी खरीदते हुए नजर आ रहे हैं बता दे कि ये वीडियो करीब 11 साल पुराना है ये वीडियो तब का है जब दोरों मध्यप्रदेश के चंदेरी के बाजार में शॉपिंग पर निकले थे वीडियो में आमिर खान दुकानदार से पूछते हैं कि क्या ये साड़ी में खरीद सकता हूँ जवाब में दुकानदार हां कहता है आमिर खान कहते हैं कि मैं ये साड़ी करीना जी के लिए खरीदूँगा मेरी तरफ से ये साड़ी उनको गिफ्ट होगी मैं इस साड़ी के लिए आपको 6,000 रुपे नहीं दूँगा मैं आपको 25,000 रुपे दूँगा क्योंकि यही इसकी real market price है दुकांदार पहरे तो मना करते हैं लेकिन बाद में मान जाते हैं वीडियो में करीना कपूर साड़ी को खुद पर लगा कर टटोलती भी है यह साड़ी काले और सिल्वर जरी वाली नजर आ रही है वीडियो में आमिर खान हैंट बिट साड़ी की खूब तारीफे कर रहे हैं दुकांदार को बताते हुए सुना जा सकता है कि यह साड़ी 15 दिन में बनकर तयार हुई साड़ी बहुत खुबसूरत लग रही है जो करीना गपूर को और भी जादा अच्छी लग रही है दरसल 2009 में आमिर खान और करीना गपूर मध्यप्रदेश के चंदेरी शहर में शूट करने पहुँचे थे चंदेरी की साड़ियां दुनिया भर में मशूर हैं दोनों यहां के बुनकरों से मिलने पहुचे थे एक बुनकर के घर खाना भी खाया था करीना और आमिर ने 2009 में थ्री इडियर्स फिल्म में एक साथ काम किया था दोनों की जोड़ी को ऑन स्क्रीन काफी पसंद किया गया था और यह फिल्म सूपर हिट साबित हुई थी इसके अलावा दोनों 2012 में तलाश फिल्म में नजर आये थे आपको बता दें कि दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और अब दस साल बाद एक बार फिर से बड़े परदे पर एक साथ नजर आरेंगा ले हैं फिल्म लाल सिंग चड़ा अपरेल 2022 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी आमिर खान और करीना गपूर के अलावा नागाच चैतन्या और मोना सिंग भी इस फिल्म में एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे ये फिल्म हॉलिवूड फिल्म दे फॉरेस्ट गंप का हिंदी रिमेक है इससे पहले करीना और आमिर त्री इडियोट्स और तलाज जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं बहराल वीडियो सोचल मीडिया पर काफी शेयर किया जा रहा है लोग आमिर खान की दरिया दिली पर फिदा हैं साड़े छे हजार की साड़ी आमिर ने 25 हजार रुपे में खरी दी उनकी इस बात को क्या समझा जाए इस बात का फैसला तो आप खूद करिये झाल